हेलो गाइस मैं पूजू पूजू के किचन में आप सभी का हर बार की तरह आज भी स्वागत है। आज पूजू के किचन में बनने वाला है आलू और मटर के पराठे। वो भी एकदम गाँव जैसा, बिहार जैसा, बिल्कुल चटपटा और तीखा, बहुत ही मस्त मसालेदार। तो देखते हैं आज का पराठा कि कैसे बनेगा और उसमें हमको क्या क्या सामान इस्तेमाल करना है। तो आप देख सकते हो मैंने आलू को बॉईल कर लिया था। बॉईल करके मैंने इसको अच्छे से मैश कर लिया है। और हमारे पास यहाँ पर उबले हुए मटर है मटर है। मटर को भी मैंने आलू के साथ ही उबाल लिया था मतलब बॉईल कर लिया था। तो अब हम इसके अंदर मसाले जो है वो ऐड करेंगे। मतलब मसाले को हमको पीसना है तो मसाला आपको मैं बताती हूँ कि क्या क्या लगेगा। तो गाइस कितने लोगों का आलू जो होता है वो बहुत ही गीला हो जाता है पीठी बनाने के बाद। आप देख सकते हो मेरा आलू बिल्कुल भी गीला नहीं है। मैंने उसका रीज़न ये होता है कि हम जब आलू गरम गरम निकालते हैं तो उसको हाथ से मैश करते हैं। हाथ से मैश करने से क्या होता है कि वो आलू पानी छोड़ने लगता है। अगर आलू को बॉईल करके गरम गरम निकाला जाए और दो मिनट के लिए छोड़ने के बाद उसको मैश किया जाए तो कभी भी पीठी गीला नहीं होगा। आइए देखते हैं इसमें लगने वाले मसाले। तो ये मैंने कुछ हरी मिर्च ली है, ये कंपलसरी है, इसको लेना ही पड़ता है। आपको जितना तीखा पसंद हो आप अपने हिसाब से तीखा ले सकते हैं। ये मैंने थोड़ा एक छोटा अदरक का टुकड़ा लिया है। यहाँ पे मैंने दो पोटी लहसुन लिए थे। ये कुछ लहसुन की कलियाँ हैं, आप देख सकते हो। और ये थोड़ा सा जीरा है। इन सभी को हम अच्छे से ग्राइंडर में पीस लेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे मटर। टेस्टी पराठे बनाने के लिए हरे धनिया का ज़रूरत पड़ता ही है। बगैर धनिया का पराठा अधूरा होता है। ये मैंने मसाले को ग्राइंड कर लिया है। देख सकते हो आपकी थोड़ा सा ये मोटा ही है तो हम इसको इसमें ऐड करेंगे। अब मैं डालूँगी इसमें जो मसाला मैंने ग्राइंड कर लिया था। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच नमक। आलू को मैंने नमक डालकर बॉईल कर लिया था तो इसलिए हम ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। पीठी रेडी होने पर आप एक बार पीठी को चख लें। आपके हिसाब से कम ज़्यादा नमक आप कर सकते हो अपने स्वाद अनुसार।
गाइस आप देख सकते हो कि मेरी पीठी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब देखो कितना अच्छा लग रहा है ये। अब हम इसको बनाएँगे आटे जो मैंने गूंथ लिए थे। आप देख सकते हो मेरा आटा एकदम अच्छे से गूंथ चुका है। अब हम बनाना स्टार्ट करेंगे आलू के पराठे। तो चलिए देखते हैं आलू के पराठे कैसे बनता है। ये रहे लोई, इसको अब इस तरीके से बनाएँगे। तो गाइस आप देख सकते हो कि मेरा पराठा बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप इसको किसी के भी साथ खा सकते हैं, मतलब कि चटनी के साथ, दही के साथ, अचार के साथ, भाजी के साथ, आपको जैसा पसंद हो, चिकन के साथ, मटन के साथ आप इसको खा सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी पराठे, आप इसको ऐसे भी खा सकते हो। तो गाइस मेरा पराठा बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। आपको अच्छा लगा हो रेसिपी तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। गाइस आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching, bye.